नमस्कार साथियों, मैं चंद्र प्रकाश शर्मा आपका GS pathshala आईएएस के पॉडकास्ट कार्यक्रम में स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं भारतीय संविधान, जिसके अंतर्गत हमारा स्रोत है लक्ष्मीकांत की पुस्तक, और इस लक्ष्मीकांत की पुस्तक के अंतर्गत हम मूल अधिकारों वाले चैप्टर पर हैं। तो आज हम पढ़ेंगे धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। आर्टिकल 22 तक हमने पढ़ लिया था। तो दोस्तों, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, मैं बात करूंगा धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। आप देखेंगे धार्मिक अधिकार जो है हमारे संविधान में अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक दिए गए हैं, ताकि जो धर्म से संबंधित जो लोग हैं, अलग-अलग धर्मों से संबंधित, उनके हितों की रक्षा की जा सके। तो इसमें सबसे पहले जब हम 25वां आर्टिकल पढ़ते हैं, वो कहता है कि 25वां आर्टिकल है कि अंतःकरण की और धर्म को अबाध रूप से मानने की, आचरण की और प्रचार करने की स्वतंत्रता। कहने का मतलब इसके अंतर्गत चार चीज़ें समाहित की गई हैं अनुच्छेद 25 में, और कहा गया है कि सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता होगी, धर्म को अबाध रूप से मतलब बिना बाधा के मानने की स्वतंत्रता होगी, आचरण करने की और प्रचार करने की स्वतंत्रता होगी या समान हक होगा। तो बात करते हैं इन चारों शब्दों की। पहला आता है अंतःकरण की स्वतंत्रता। तो कहने का मतलब है कि अंतःकरण की स्वतंत्रता का मतलब है कि कोई भी व्यक्ति भगवान के साथ या उसके किसी भी रूप के साथ अपने ढंग से संबंध बना सकता है, ये उसकी स्वतंत्रता है। कहने का मतलब आप ईश्वर से किस तरीके से संबंध बनाना चाहते हैं ये आप पर डिपेंड करता है। आपको ईश्वर को मानने की क्या परिपाटी है या आपके अंतःकरण की स्वतंत्रता के अंतर्गत आती है। दूसरा आता है मानने का अधिकार। तो किसी भी व्यक्ति को अपने धार्मिक विश्वासों को, अपनी आस्था को सार्वजनिक रूप से और बिना भय के जो है घोषणा करने का अधिकार है। आप अगर किसी धार्मिक विश्वास में विश्वास रखते हैं तो आप सार्वजनिक रूप से उस बात को कह सकते हैं, यही है मानने का अधिकार। आचरण करने का अधिकार है कि धार्मिक पूजा आप कर सकते हैं, जिस धर्म को मानते हैं उसके समारोह कर सकते हैं, उसके आस्था विचारों के प्रदर्शन की आपको स्वतंत्रता होती है। और प्रसार करने का अधिकार है कि अपनी धार्मिक आस्थाओं को आप अन्य लोगों तक पहुंचा सकते हैं, अपने धर्म के सिद्धांतों का प्रसार कर सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए कि इस अधिकार के अंतर्गत धर्म को परिवर्तित करने का अधिकार नहीं है। मतलब आप किसी अन्य व्यक्ति के धर्म को प्रसार करने के अधिकार के अंतर्गत बदलवा नहीं सकते, क्योंकि अगर आपने ज़बरदस्ती ऐसा किया गया तो जो हमने शुरू में पढ़ा अंतःकरण की स्वतंत्रता, तो वास्तव में आपका ज़बरदस्ती किया गया जो धर्मांतरण है वो आपकी अंतःकरण की स्वतंत्रता पर अतिक्रमण करता है, मतलब उसे रोकने का प्रयास करता है।
तो कुल मिलाकर हमने देखा कि अनुच्छेद जो 25 है केवल धार्मिक विश्वास की ही बात नहीं करता है, इसमें धार्मिक आचरण को भी समाहित किया गया है। साथ ही साथ आप देखेंगे ये सभी लोगों के लिए है, चाहे वो नागरिक हों चाहे वो गैर नागरिक हों, मतलब विदेशी व्यक्ति हों, सभी को ये अधिकार दिए गए हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि ये जो अधिकार हैं, जो राज्य होता है, इन पर कुछ युक्ति युक्त प्रतिबंध जो है कुछ परिस्थितियों में लगा सकता है, जैसे कि नैतिकता के आधार पर, स्वास्थ्य के आधार पर या मूल अधिकारों के अन्य वांछित चीज़ों को लागू करने के लिए इनको कुछ समय के लिए रोका जा सकता है। साथ ही साथ आप देखेंगे इसके बाद इसमें एक और महत्वपूर्ण चीज़ शामिल है कि जैसे कि हम जब हिंदुओं की बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए हिंदुओं के अंतर्गत सिख, जैन और बौद्ध सभी सम्मिलित किए जाते हैं। इसमें एक और चीज़ आती है कि जो सिख समुदाय के लोग हैं उन्हें कृपाण धारण करने का, मतलब जो उनकी तलवार होती है उसको धारण करने का, उसको साथ लेकर चलने का भी अधिकार रहता है। अब हम बात करते हैं अनुच्छेद 26 की। तो अनुच्छेद 26 कहता है धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। मतलब अनुच्छेद 26 के अनुसार प्रत्येक धार्मिक समुदाय को या प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय को या उसके किसी भी पार्ट को, अनुभाग को किस चीज़ का अधिकार है? अपनी संस्थाओं की स्थापना करने का अधिकार है, उन्हें पोषण करने का अधिकार है। मतलब ये जो धार्मिक संप्रदाय है अपनी संस्थाओं का गठन कर सकते हैं और एक तरीके से उनको पोषित कर सकते हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे अपने धार्मिक विषय कार्यों को प्रबंधित करने का भी अधिकार इन संस्थाओं को है। साथ ही साथ इन्हें संपत्ति अर्जित करने का, उनका स्वामित्व करने का भी अधिकार है और ऐसी संपत्ति का कानून के अनुसार प्रशासन करने का भी अधिकार है। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं संस्थाओं का गठन करने का अधिकार जो है, धार्मिक संस्थाओं के गठन करने का अधिकार इस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है। अब यहाँ पर थोड़ा हम आर्टिकल 25 और 26 के अंतर को समझ लें। दोस्तों, जो हम 25वें आर्टिकल की जब बात कर रहे थे अंतःकरण की स्वतंत्रता वाले की, तो वो जो अधिकार था केवल व्यक्तिगत अधिकार था, मतलब केवल व्यक्तिगत अधिकारों की गारंटी देता था। जबकि आप आर्टिकल 26 देखेंगे, ये व्यक्तिगत अधिकारों की गारंटी नहीं बल्कि आपके सामूहिक धार्मिक अधिकार हैं उनकी गारंटी देता है, क्योंकि हम इसमें पूरे के पूरे संप्रदाय की बात कर रहे हैं। तो आप देखेंगे आर्टिकल 26 सामूहिक धार्मिक रूप से अधिकारों की रक्षा करने का काम करता है। फिर हम इसमें एक और महत्वपूर्ण चीज़ देखेंगे कि उच्चतम न्यायालय ने जो है एक तरीके से निश्चित किया है कि आप धार्मिक संस जो संप्रदाय होंगे वो किस आधार पर धार्मिक संप्रदाय माने जाएँगे। तो उनके आधार पर आप देखेंगे उसने तीन बातें कही हैं कि पहली बात तो किसी भी धार्मिक संप्रदाय को व्यक्तियों का समूह होना चाहिए, साथ ही साथ आप देखेंगे इनका एक सामान्य संगठन होना चाहिए और इसका कोई विशिष्ट नाम होना चाहिए। तो उस संगठन को जो है धार्मिक संप्रदाय मानेंगे और इसके आधार पर उच्चतम न्यायालय ने रामकृष्ण जो मिशन था या आनंद मार्ग नामक जो संगठन है उनको धार्मिक संप्रदाय माना है, जबकि आप देखेंगे अरबिंदो जो सोसाइटी है उसको धार्मिक संप्रदाय नहीं माना।
इसके बाद हम देखते हैं आर्टिकल आपका 27 जो कहता है कि धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदा या प्रदान करने से स्वतंत्रता। बहुत अच्छा आर्टिकल है दोस्तों, इसमें कहा गया है कि अनुच्छेद सत्ताईस के अनुसार किसी भी व्यक्ति को किसी भी विशिष्ट धर्म या धार्मिक संप्रदाय की वृद्धि के लिए या पोषण के लिए या उसमें व्यय करने के लिए कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। मतलब हमारे संविधान में प्रावधान है कि किसी की धर्म किसी भी धर्म को बढ़ाने के लिए जनता से टैक्स नहीं लिया जा सकता। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है। साथ ही साथ इसको अगर हम दूसरे तरीके से कहें तो हम कह सकते हैं कि राज्य जो होगा वो जो टैक्स लेता है या कर के रूप में जो धन आता है उसके पास, उसे किसी भी विशिष्ट धर्म के उत्थान के लिए या उसके रखरखाव के लिए व्यय नहीं किया जाएगा। और ये व्यवस्था आप समझ सकते हैं दोस्तों क्यों की गई है, ताकि किसी भी एक धर्म की तुलना में राज्य किसी दूसरे धर्म को ज़्यादा महत्व नहीं दे। यदि हम इसको दूसरे तरीके से और कहें तो हम बोल सकते हैं कि करों का प्रयोग जो राज्य होगा सभी धर्मों के लिए करे, सभी धर्मों के रख धर्मों के रख रखाव और उन्नति के लिए कर सकता है। यहाँ पर एक और चीज़ आपको जाननी चाहिए दोस्तों, यहाँ पर जो व्यवस्था की गई है केवल टैक्स के लिए ये बात की गई है, ना कि शुल्क के लिए। मतलब जो राज्य होगा वो कोई टैक्स नहीं ले सकता है किसी धर्म को बढ़ाने के लिए, लेकिन हो सकता है कि कोई फीस ज़रूर ले। और आपने अगर इकोनॉमिक्स पढ़ी होगी तो आप टैक्स और फीस के अंतर को जानते होंगे। दोस्तों, जब सरकार कोई आपसे टैक्स लेती है तो आपसे वादा नहीं करती है कि इस टैक्स के पैसे के बदले आपको क्या दिया जाएगा। इसमें एक तरीके से ये बात छुपी होती है कि सरकार अगर टैक्स ले रही है तो सामूहिक रूप से कोई उत्थान का काम करेगी, सभी के लिए कुछ ना कुछ अच्छा करेगी। लेकिन जब फीस ली जाती है सरकार के द्वारा तो पर्टिकुलर उस व्यक्ति को उसका एक तरीके से प्रतिफल दिया जाता है जिस चीज़ के लिए उससे फीस ली जाती है। तो कुल मिलाकर आप इस आर्टिकल के अंतर्गत फीस जो है ले सकते हैं, लेकिन टैक्स नहीं ले सकते। तो कुल मिलाकर ये एक बहुत महत्वपूर्ण आर्टिकल है। इसके बाद आता है आपका आर्टिकल 28 जो कि धार्मिक स्वतंत्रता के अंतर्गत अंतिम आर्टिकल है। इसमें आप देखेंगे ये धार्मिक शिक्षा शिक्षा में उपस्थित होने की स्वतंत्रता देता है। कहने का मतलब कि कोई भी व्यक्ति अगर धर्म के आधार पर कहीं पर शिक्षा दी जा रही है तो क्या उसमें उपस्थित होगा या नहीं होगा, तो ये संस्थानों के प्रकार पर डिपेंड करता है। आप देखेंगे कि राज्य के पैसे से या हम बोल सकते हैं कि राज्य की निधि से पूर्णतः पोषित होने वाले किसी भी शिक्षा संस्थान में कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। अगर कोई भी संस्थान है जो पूरी तरीके से सरकार से पैसे से, से चल रहा है तो उसमें कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। साथ ही साथ आप देखेंगे कुछ संस्थान, अगर हम बात करें संस्थानों की, शैक्षणिक संस्थानों की, ये चार प्रकार के होते हैं। जैसे कि कुछ संस्थान ऐसे होंगे जिनमें पूरी तरीके से रखरखाव कौन करेगा, राज्य करेगा, सरकार करेगी। कुछ संस्थान ऐसे होंगे जिनका प्रशासन तो राज्य करता है लेकिन उनकी स्थापना कोई ट्रस्ट के द्वारा की गई है। तीसरा आप देखेंगे राज्य के द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान होते हैं। चौथे आप देखेंगे तो राज्य के द्वारा वित्तीय सहायता प्राप्त संस्थान होते हैं।
तो यदि हम इन चार संस्थानों की बात करें तो इसमें जो सबसे पहले जो संस्थान आया था जिसका रखरखाव पूरी तरीके से राज्य करता है, सरकार करती है, ऐसे संस्थान में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक निर्देश पूरी तरीके से प्रतिबंधित होते हैं, यहाँ पर आप दे ही नहीं सकते। जबकि आप देखेंगे ऐसे संस्थान जिनका प्रशासन तो राज्य कर रहा है लेकिन वो किसी ट्रस्ट के द्वारा गठित है, तो ऐसे संस्थानों में धार्मिक शिक्षा की अनुमति होती है। जबकि हमने बाद के दो संस्थानों की जो बात की, राज्य के द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान और राज्य के द्वारा वित्तीय सहायता प्राप्त वाले संस्थान, तो ऐसे संस्थानों में जो होगा वो स्वैच्छिक आधार पर धार्मिक शिक्षा की अनुमति होती है। मतलब स्वैच्छिक आधार पर अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। तो मुख्य चीज़ ये है। साथ ही साथ आपको मेन चीज़ ध्यान रखनी है कि जो अवयस्क बच्चे होते हैं, अगर उनके स्कूलों में धार्मिक शिक्षा दी जा रही है किसी भी तरीके से, तो ये अभिभावक के ऊपर डिपेंड करता है, उसके संरक्षक पर डिपेंड करता है कि उसकी सहमति से ही दी जाए, अन्यथा जो है उसमें उपस्थित होने से उसे रोका जा सकता है। तो ये हुआ आपका आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक। अब हम बात करेंगे संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, जो कि आर्टिकल 29 और 30 की बात होगी। तो सबसे पहले हम आते हैं आर्टिकल 29 पर, जो कि अल्पसंख्यकों के हितों की बात करता है या अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण करता है। ये कहता है कि भारत के किसी भी भाग में रहने वाले नागरिकों के किसी भी अनुभाग को, यहाँ पर ध्यान रखें भारत के किसी भी भाग की बात की गई है और इसमें एक महत्वपूर्ण शब्द आया है नागरिकों के किसी भी अनुभाग या सब सेक्शन को, जिसकी अपनी कोई बोली हो, अपनी कोई भाषा हो, अपनी कोई लिपि हो, अपनी कोई संस्कृति हो, उसको सुरक्षित करने का अधिकार है। कहने का मतलब नागरिकों के जो सेगमेंट हैं, विभिन्न सेगमेंट जिसमें अल्पसंख्यक भी शामिल हैं, उनको अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को बचाने का, सुरक्षित करने का अधिकार है। साथ ही साथ इसमें एक और महत्वपूर्ण चीज़ आती है कि ऐसे नागरिकों को राज्य के जो संस्थान हैं या उससे राज्य से सहायता प्राप्त संस्थान है, उनमें धर्म, जाति के आधार पर या भाषा के आधार पर प्रवेश देने से नहीं रोका जाएगा। तो कुल मिलाकर ये दो बातें इस आर्टिकल में आती हैं। तो आप समझ सकते हैं कि हमने जो पहली बात की थी कि उनको अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को सुरक्षित करने का अधिकार है, तो एक तरीके से ये एक सामूहिक अधिकारों की बात की गई है। जबकि जो हमने उसमें दूसरी बात की कि नागरिक, जो नागरिक होगा उसको किसी भी धार्मिक, किसी भी जो संस्थान में प्रवेश करने से रोका नहीं जाएगा, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर व्यक्तिगत सम्मान की रक्षा की बात की गई है। तो कुल मिलाकर दो तरीके से जो है आर्टिकल 19 अधिकार देने का प्रयास करता है। यहाँ पर एक और चीज़ मैं बता दूं दोस्तों, आर्टिकल जो 19 है वो धार्मिक अल्पसंख्यकों को भी समाहित करता है और भाषाई अल्पसंख्यकों को भी। अल्पसंख्यक शब्द आप समझ सकते हैं कि किसी भी देश के वे लोग जो संख्या में कम हों, जैसे कि धार्मिक अल्पसंख्यक मतलब धर्म के आधार पर जिनकी संख्या कम हो, भाषाई अल्पसंख्यक मतलब भाषा के आधार पर जो वो भाषा बोलते हैं उनके आधार पर उनकी संख्या कम हो। यहाँ पर मैं आपको एक और प्रमुख चीज़ बताऊँ कि हमारे जो संविधान में कहीं भी अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक जो शब्द हैं उनको परिभाषित नहीं किया गया है।
इसके बाद एक और चीज़ आपको बता दूँ कि इस आर्टिकल के अंतर्गत अगर देखा जाए तो ये जो ग्रुप्स होते हैं नागरिकों के, उनको आंदोलन करने का अधिकार है अपनी भाषा को बचाने के लिए, और ये इनके इस आर्टिकल के अंतर्गत आता है। मतलब कोई अगर सेक्शन है नागरिकों का, वो आंदोलन अपनी भाषा को बचाने के लिए कर रहा है तो वो इस आर्टिकल के तहत करता है। इसके तहत अब हम बात करेंगे आर्टिकल 30 की, जो कि शिक्षा संस्थानों की स्थापना उनके प्रशासन करने से संबंधित है। कहने का मतलब आर्टिकल 30 अल्पसंख्यक जो हैं, चाहे वो धार्मिक हों चाहे भाषाई हों, उनको ये अधिकार प्रदान करता है कि वो अपनी रुचि की रुचि के शिक्षा संस्थानों की स्थापना कर सकें और उनका प्रशासन भी कर सकें। ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है ताकि उनके जो लोग हैं, उनके जो बच्चे हैं, उनको उनकी ही भाषा में शिक्षा प्राप्त हो सके। साथ ही साथ आप देखेंगे इसमें दूसरी महत्वपूर्ण बात की गई है कि अगर सरकार के द्वारा ऐसे अल्पसंख्यक जो शिक्षा संस्थान हैं उनका अधिग्रहण किया जाता है तो आप देखेंगे उनको जो है उसकी क्षतिपूर्ति देनी पड़ेगी। और ये एक महत्वपूर्ण आर्टिकल है जो हम संपत्ति के अधिकार के अंतर्गत भी पढ़ते हैं। आप जानते होंगे राज्य के द्वारा अगर संपत्ति का अधिग्रहण किया जाता है तो राज्य जो है अगर फीस नहीं देना चाहता, अगर जो क्षतिपूर्ति नहीं करना चाहता है तो हो सकता है क्षतिपूर्ति नहीं करे, लेकिन अल्पसंख्यक वर्ग के मामले में ऐसा नहीं है। राज्य को अल्पसंख्यक वर्गों की संपत्ति को लेते समय उनको क्षतिपूर्ति देनी ही होगी। और आप जानते हैं चवालीसवां संविधान संशोधन जो है इसी से संबंधित है, जिसे हम आगे पढ़ेंगे। इसमें तीसरी महत्वपूर्ण चीज़ जोड़ी गई है कि राज्य जो होगा वो आर्थिक सहायता में अल्पसंख्यकों के द्वारा जो संस्थान होंगे प्रबंधित, उनमें विभेद नहीं करेगा। मतलब राज्य के द्वारा यदि कोई हेल्प की जा रही है ऐसे संस्थानों की तो इस आधार पर विभेद नहीं करेगा, भेदभाव नहीं करेगा कि ये अल्पसंख्यक वर्गों का संस्थान है। तो कुल मिलाकर ये तीन बातें इस आर्टिकल के अंतर्गत आती हैं। तो इसमें एक और महत्वपूर्ण चीज़ आप देखेंगे कि अल्पसंख्यकों के जो शिक्षा संस्थाएँ हैं वो तीन प्रकार की होती हैं। तो उसी आधार पर आप देख सकते हैं, जैसे कि राज्य से आर्थिक सहायता और मान, आर्थिक सहायता और मान्यता लेने वाले संस्थान हो सकते हैं, या ऐसे संस्थान हो सकते हैं हो सकते हैं जो राज्य से मान्यता तो लेते हैं लेकिन आर्थिक सहायता नहीं लेते हैं, या ऐसे संस्थान भी हो सकते हैं जो राज्य से मान्यता और सहायता नहीं ले सकते हैं, नहीं लेते हैं। तो कुल मिलाकर कई तरीके की कैटेगरी होती है, आपको मुख्य चीज़ पर ध्यान देना है। अब हम बात करते हैं संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि आर्टिकल 32 है और बहुत महत्वपूर्ण अधिकार है दोस्तों। तो आपको समझना चाहिए कि संविधान में मूल अधिकार दे दिए गए हैं या मूल अधिकारों की संवैधानिक घोषणा कर दी गई है, लेकिन ये संवैधानिक अधिकार या मूल अधिकार तब तक इनका कोई महत्व नहीं है, तब तक अर्थहीन है, तर्कहीन है, या हम बोल सकते हैं कि इनमें कोई भी शक्ति नहीं है, शक्तिविहीन है, जब तक कि कोई ऐसा सिस्टम नहीं हो, ऐसी कोई प्रभावी मशीनरी नहीं हो जो उसे लागू ना करे। तो आप देखेंगे यही काम किया गया है आर्टिकल 32 के तहत, जिसे हम संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहते हैं। कहने का मतलब मूल अधिकारों का संरक्षण करना खुद में एक मूल अधिकार है और ये प्रमुख लाइन है। मतलब आर्टिकल 32 मूल अधिकारों का संरक्षण करता है और ये स्वयं में ही एक मूल अधिकार है। यदि हम बात करें डॉक्टर अंबेडकर की, तो डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान के इस आर्टिकल को काफ़ी महत्वपूर्ण माना है और उन्होंने कहा था ये वो संविधान का वो अनुच्छेद है जिसके बिना संविधान अर्थविहीन है, उसका कोई मतलब नहीं है। यह संविधान की आत्मा है या संविधान का हृदय है। तो आप ये प्रश्न काफ़ी पढ़ते होंगे कि जो भीमराव अंबेडकर जी थे उन्होंने संविधान के किस आर्टिकल को संविधान की आत्मा माना है, तो आर्टिकल 32 को। तो इसके अंतर्गत प्रावधान ये है कि उच्चतम न्यायालय जो है या उच्चतम न्यायालय ने ये व्यवस्था दी है कि जो ये आर्टिकल 32 है वो संविधान का क्या है, मूल ढांचा। संविधान के मूल ढांचे वाला टॉपिक भी हम पढ़ेंगे और संविधान के मूल ढांचे के अंतर्गत जो भी चीज़ें अगर उच्चतम न्यायालय समाहित करता है फिर संसद उनमें संशोधन नहीं कर सकती है। अगर हम इस आर्टिकल में चार बातों को देखें, चार प्रमुख बातें हैं। पहली तो ये कि यदि किसी के मूल अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो आप उच्चतम न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार रखते हैं या उच्चतम न्यायालय में जाने का अधिकार रखते हैं। दूसरी प्रमुख बात है कि उच्चतम न्यायालय में जब आप अपने मूल अधिकारों को लेकर जाते हैं तो उच्चतम न्यायालय को निर्देश देने का या आदेश देने का अधिकार होता है। साथ ही साथ उसके द्वारा कई रिट जारी की जाती हैं जिन्हें हम पढ़ेंगे और ये रिट हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार प्रेक्षा। तो ये पांच तरह की रिटें हम आगे चलकर पढ़ेंगे। साथ ही साथ इसके अंतर्गत तीसरी प्रमुख बात है कि संसद को ये शक्ति प्रदान की गई है। ध्यान रखें संसद को कि वो रिट जारी करने का अधिकार या कोई निर्देश जारी करने का अधिकार या आदेश जारी करने का जो अधिकार है वो किसी अन्य न्यायालय को भी दे सकता है। ध्यान रखें अन्य न्यायालय को दे सकता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो उच्च न्यायालय को दे। उच्च न्यायालय को संविधान के अनुसार आर्टिकल 226 में ये अधिकार पहले से ही प्राप्त है। यहाँ पर बात किसी अन्य न्यायालय की हो रही है। और एक और चीज़ है कि ऐसा कोई अधिकार सौंपा जाता है तो महत्वपूर्ण चीज़ ध्यान रखी जानी चाहिए कि ये किसी पूर्वाग्रह से ग्रस्त नहीं हो, मतलब उच्चतम न्यायालय के अधिकार को कम करने की कोई साजिश नहीं हो। इसके बाद हम देखेंगे उच्चतम न्यायालय में जो जाने के अधिकार को जो है निलंबित नहीं किया जा सकता है सिवाय राष्ट्रीय आपातकाल के। आप जब राष्ट्रीय आपातकाल देखेंगे उसमें आप देखेंगे आर्टिकल 359 के तहत जो है उच्चतम न्यायालय में जो है आप नहीं जा सकते मूल अधिकारों को लागू करने के लिए। तो ये चार प्रमुख बातें हैं इसमें। इसके बाद आप देखेंगे कि उच्चतम न्यायालय को जो मूल अधिकारों की रक्षा करने का प्रमुख संस्थान माना गया, या हम बोल सकते हैं कि मूल अधिकारों का रक्षक या मूल अधिकारों का गारंटी करता भारत का उच्च न्यायालय होता है, और इस कारण से इसे मूल भी कहा गया है और विस्तृत शक्तियाँ भी दी गई हैं। कहने का मतलब अगर आपके मूल अधिकारों का उल्लंघन होता है, हनन होता है, तो आप बिना किसी अपीली प्रक्रिया के सीधे उच्चतम न्यायालय में जा सकते हैं और ऐसी स्थिति में उच्चतम न्यायालय जो है विभिन्न तरह की, की रिटें जारी करता है। एक और महत्वपूर्ण चीज़ आपको जानने की ज़रूरत है कि ये जो अधिकार है उच्चतम न्यायालय का या उच्चतम न्यायालय का जो न्यायिक क्षेत्र है वो मूल तो है, फंडामेंटल तो है कि आप पहले वहाँ जा सकते हैं, लेकिन अनन्य नहीं है। अनन्य नहीं होने का मतलब है कि ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ इसी संस्थान में जाएं, किसी और में नहीं जाएं। मतलब हम कह सकते हैं कि अनुच्छेद जो 226 के तहत उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र में भी ये बात आती है कि जिस तरीके से आप उच्चतम न्यायालय में जा सकते हैं मूल अधिकारों को लागू करने के लिए, उसी तरीके से आप उच्चतम न्यायालय में भी जा सकते हैं, वहाँ पर निर्देश जारी करवा सकते हैं, आदेश और रिट जारी भी करवा सकते हैं इन्हीं मूल अधिकारों के लिए। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है। कुल मिलाकर आप दोनों ही संस्थानों में जा सकते हैं, तो ये हमें जान ध्यान रखना चाहिए। इसके बाद हम देखेंगे कि अनुच्छेद 32 के द्वारा जो अधिकार दिए गए हैं वो खुद में ही मूल अधिकार हैं और इनको रोका नहीं जा सकता है। तो इस तरीके से हमने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को पढ़ा है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों अब हम टॉपिक पढ़ते हैं मूल अधिकारों की आलोचना। कुछ अन्य टॉपिक हैं जिन्हें हम लास्ट में देखेंगे, क्योंकि अब जो टॉपिक आने वाला है जितनी हमने सामग्री पढ़ी है उससे उनका जवाब दिया जा सकता है। तो मूल अधिकारों की आलोचना हमारे आप देखेंगे जो संविधान को जानकार जानकारी रखने वाले लोग हैं उनके द्वारा मूल अधिकारों की आलोचना कई आधारों पर की गई है। पहली आलोचना आती है व्यापक सीमाओं को लेकर। मतलब कहा गया है कि जो मूल अधिकार हैं उन पर बहुत सारे प्रतिबंध लगे हैं, उन पर उनके बहुत सारे अपवाद हैं, तो इस आधार पर इसकी आलोचना की गई है। कुछ लोगों का कहना है कि एक तरफ तो संविधान जो है हमें मूल अधिकार देता है और दूसरी तरफ प्रतिबंधों के माध्यम से उन्हें छीन लेता है, तो इस आधार पर इसकी आलोचना होती है। कुछ लोग इसका मजाक उड़ाते या आलोचना उड़ाते हुए कहते हैं कि संविधान के इस भाग का जो नाम है मूल अधिकार नहीं होना चाहिए, बल्कि मूल अधिकारों की सीमाएँ होना चाहिए। तो एक तरीके से ये उपहास उड़ाने जैसा काम है। दूसरा आप देखेंगे कोई सामाजिक और आर्थिक अधिकार नहीं। दोस्तों आपने पढ़ा था कि मूल अधिकार मुख्य रूप से राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करते हैं, तो यही कहने का प्रयास किया गया है कि ये जो सूची है संपूर्ण सूची नहीं है अधिकारों की, क्योंकि अधिकार तीन तरीके के होते हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक अधिकार। लेकिन हमारे जो मूल अधिकार हैं केवल राजनीतिक अधिकार ही प्रदान करते हैं, जबकि लोगों ने कहा है कि विश्व के अन्य जो लोकतांत्रिक देश हैं वो अपने नागरिकों को मूल अधिकारों के अंतर्गत सामाजिक और आर्थिक अधिकार भी देते हैं, लेकिन भारत का संविधान ऐसा नहीं करता है, जबकि रूस, चीन आदि देशों के संविधान ऐसा करते हैं।
तीसरी प्रमुख बात देखेंगे स्पष्टता का अभाव। तो आप देखेंगे कुछ लोगों का कहना है कि भारतीय संविधान की व्याख्याएँ बहुत अस्पष्ट हैं, धुंधली हैं, अनिश्चित हैं और कई शब्द तो ऐसे हैं जिनकी सही व्याख्या का पता ही नहीं चलता है, बार बार उनकी व्याख्या होती है। जैसे कि आप देखेंगे लोक व्यवस्था शब्द हुआ, अल्पसंख्यक शब्द हुआ जो कि कहीं परिभाषित ही नहीं है, युक्ति युक्त प्रतिबंधन हुआ, सार्वजनिक हित हुए, ये ऐसे शब्द हैं जिनकी व्याख्याएँ हर बार बदल जाती हैं। साथ ही साथ कहा गया है कि जो संविधान को बनाने के लिए जिस भाषा का प्रयोग किया गया वो काफ़ी कठिन है और ऐसा महसूस होता है कि संविधान को वकीलों के द्वारा और सिर्फ वकीलों के लिए ही बनाया गया है। और जो प्रसिद्ध संविधान विशेषज्ञ हैं जिनका नाम है आइवर जेनिंग्स, उन्होंने भी कहा है कि भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग है। तो ऐसी आलोचनाएँ की गई हैं। इसके बाद हम चौथा देखते हैं स्थायित्व का अभाव। आप देखेंगे भारतीय संविधान के मूल अधिकारों में स्थायित्व का अभाव है, मतलब ये ऐसा नहीं है कि परिवर्तित नहीं किए जा सकते हैं और संसद के द्वारा इनमें कटौती की जा सकती है, संविधान संशोधन हो सकते हैं जिनके द्वारा इन्हें समाप्त भी किया जा सकता है मूल ढांचे के अंतर्गत रहते हुए। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये जो मूल अधिकार हैं वो वास्तव में बहुमत प्राप्त दल या बहुमत प्राप्त जो राजनीतिक दल है उसका एक हथियार मात्र और कुछ नहीं है जिस पर संसद के द्वारा कई सीमाएँ लगाई गई हैं। फिर आप देखेंगे इसमें एक और आलोचना होती है आपातकाल के दौरान स्थगन, मतलब मूल अधिकारों को आपातकाल के दौरान रोका, रोका जा सकता है सिर्फ आर्टिकल 20 और 21 को छोड़कर। तो लोगों का कहना है कि मूल अधिकार तो हमेशा रहने चाहिए, भले ही देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगा हो या ना लगा हो। एक और आलोचना होती है महँगे ट्रीटमेंट के आधार पर, महँगे उपचार के आधार पर। मतलब कहा जाता है कि भारत में जो न्यायपालिका है उसकी जो पूरी प्रक्रिया है वो काफ़ी खर्चीली प्रक्रिया है और आम आदमी इसका भार वहन नहीं कर सकता है। और ये मुख्य रूप से भारतीय समाज के धनाढ्य लोगों के लिए, पैसे वाले लोगों के लिए ही है। तो कुल मिलाकर ऐसा व्यक्ति जो है मूल अधिकारों के लिए नहीं जा सकता है। फिर इसमें देखेंगे एक और आलोचना की गई है निवारक निरोध के संबंध में, जो कि हम आर्टिकल 22 जब पढ़ते हैं जिसमें हमने पढ़ा था हिरासत के संबंध में प्रावधान। तो निवारक निरोध का जो प्रावधान है हमारे संविधान में किया गया है। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये प्रावधान संविधान में करने की ज़रूरत ही नहीं थी, और मुख्य रूप से क्यों, क्योंकि ये एक तरीके से राज्य को मनमानी प्रदान करता है। राज्य के द्वारा मनमानी प्रदान करने के कारण ये व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन करता है, तो इसको संविधान में नहीं रखना चाहिए था, क्योंकि विश्व के किसी भी संविधान में इसे शामिल नहीं किया गया है। और एक अंतिम आलोचना इस आधार पर होती है कि कोई मॉडल दर फिलॉसफी नहीं है। मतलब लोगों का कहना है कि हमारे जो मूल अधिकार हैं किसी भी दर्शन पर आधारित नहीं है। अगर ये किसी भी दर्शन पर आधारित होते तो उनकी आसानी से व्याख्या की जा सकती थी, लेकिन किसी भी दर्शन पर आधारित ना होने के कारण की व्याख्या में बार-बार कठिनाई आती है। जैसे कि अगर ये गांधीवादी दर्शन पर होते तो व्याख्या करते समय गांधीवाद को जो है आधार माना जाता, या मार्क्सवाद पर आधारित होते, मतलब किसी ना किसी विचारधारा पर आधारित आधारित होते तो इन्हें आसानी से जो है बताया जा सकता था।
अब हम पढ़ते हैं मूल अधिकारों का महत्व क्या है। तो दोस्तों, सारी चीज़ें पढ़ने के बाद आप महत्व आसानी से लिख सकते हैं। जैसे कि हम कह सकते हैं कि ये देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करते हैं, लोकतंत्र की स्थापना में सहायक हैं। तो डेमोक्रेसी जहाँ पर बेहतर होगी वहाँ पर मूल अधिकार भी बेहतर होंगे। दूसरा हम कह सकते हैं कि ये व्यक्ति के भौतिक विकास में, नैतिक विकास में भी जो है एक और आध्यात्मिक विकास में भी जो है सहायता प्रदान करते हैं। आप आर्टिकल 19 को देख सकते हैं, आप आर्टिकल 25 को देख सकते हैं। 25 से लेकर 28 तक जो धार्मिक अधिकार है वो एक तरीके से आध्यात्मिक अधिकार की श्रेणी में आते हैं। इससे व्यक्ति का आध्यात्मिक विकास होता है। फिर आप देखेंगे ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता के भी रक्षक हैं, व्यक्ति की स्वतंत्रता को बनाए रखने का काम करते हैं। चौथा आप कह सकते हैं कि मूल अधिकार विधि के शासन की स्थापना करते हैं, कानून को लागू करने का काम करते हैं। जहाँ पर मूल अधिकार होंगे वहाँ पर विधि का शासन स्थापित होगा। साथ ही साथ ये अल्पसंख्यकों के और समाज के कमजोर वर्गों के हितों की भी रक्षा करते हैं। आपने आर्टिकल उनतीस तीस पढ़ा है, आपने आर्टिकल तेईस चौबीस तेईस चौबीस पढ़ा है जिसमें मानव दुर्व्यापार की बात की थी। साथ ही साथ आप देखेंगे ये भारतीय समाज को धर्मनिरपेक्ष बनाने में सहायता करते हैं। आप 25 से 28 तक आर्टिकल देख सकते हैं। साथ ही साथ इनके महत्व के बारे में कहा जाता है कि ये सरकार के शासन की पूर्णता पर नियंत्रण रखती है, मतलब सरकार की तानाशाही पर नियंत्रण रखती है। आप समझ सकते हैं मूल अधिकार बनाए ही इसलिए गए हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे ये कहीं ना कहीं सोशल जस्टिस या सोशल समानता की बात करते हैं, सामाजिक समानता की, तो आप आर्टिकल तेईस को देख सकते हैं, अस्पृश्यता वाले आर्टिकल को देख सकते हैं या उपाधियों के अंत वाले आर्टिकल को देख सकते हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे ये व्यक्तिगत सम्मान को भी बनाए रखने का काम करते हैं। और साथ ही साथ आप देखेंगे ये लोगों को एक तरीके से राजनीतिक और प्रशासनिक प्रणाली में भाग लेने का अधिकार भी प्रदान करती है। अभिव्यक्ति का अधिकार इसके अंतर्गत शामिल है। लोग अपनी अभिव्यक्तियों के माध्यम से जो है देश की राजनीतिक और प्रशासनिक प्रणाली में भाग ले सकते हैं। तो कुल मिलाकर मूल अधिकारों के मूल अधिकारों का महत्व काफ़ी विस्तृत है। अब दोस्तों, अब हम देखते हैं संविधान के भाग तीन के कुछ बाहर के अधिकार हैं। मतलब हमारे संविधान में कुछ और अधिकार हैं जो संविधान के भाग तीन में तो नहीं है, लेकिन अन्य जगह पर लिखे गए हैं। तो इन्हीं अधिकारों की बात करेंगे तो दोस्तों ये अधिकार जो है मूल अधिकार तो नहीं है, लेकिन ये संवैधानिक अधिकार हैं क्योंकि संविधान में दिए गए हैं, या हम बोल सकते हैं कि गैर मूल अधिकार भी हैं। तो दो तीन बातें इनके अंतर्गत शामिल होंगी, जैसे कि विधि के बिना या कानून के बिना किसी को भी कोई कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, या किसी भी व्यक्ति से कोई भी कर संग्रहित नहीं किया जाएगा, या अनुच्छेद दो सौ पैंसठ कहता है। इसी तरीके से कहते हैं कि विधि के बिना किसी भी व्यक्ति को संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा, यह अनुच्छेद तीन सौ का कहता है। इसी तरीके से भारत के राज्य क्षेत्र में सभी जगह पर व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता होगी, या व्यापार, वाणिज्य और समागम बिना बाधा के होगा, यह आर्टिकल 301 है। और इसी तरीके से आर्टिकल 326 में कहा गया है कि लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं के लिए जो निर्वाचन होंगे वयस्क मताधिकार पर होंगे, जिसमें वयस्क मताधिकार के आधार पर मतदान करने का अधिकार होगा। तो दोस्तों, ये वो अधिकार है चार जो मूल अधिकार तो नहीं है, लेकिन आप देखेंगे ये आपके संवैधानिक अधिकार हैं। तो कुल मिलाकर आपसे कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा बिना कानून के, आपको संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा बिना कानून के, और भारत के राज्य क्षेत्र में व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता होगी और साथ ही साथ वयस्क मताधिकार प्राप्त होगा। तो ये जो अधिकार हैं, तो दोस्तों सीधी सी बात है, ये अधिकार आपको प्राप्त हुए हैं। अगर आपका आपका इनका उल्लंघन होता है तो आप आर्टिकल 32 का प्रयोग तो नहीं कर सकते, क्योंकि आर्टिकल 32 का प्रयोग उस स्थिति में किया जाता है जब आपके मूल अधिकार का उल्लंघन हो। लेकिन चूँकि ये मूल अधिकार नहीं है तो होगा ये कि आप इनको लागू करवाने के लिए न्यायालय में जा सकते हैं और ठीक उसी तरीके से जाएंगे जैसे सामान्य मुकदमों के तहत जाते हैं। और साथ ही साथ आप आर्टिकल 226 का भी प्रयोग कर सकते हैं, जो कि सिर्फ उच्च न्यायालय में हो सक होता है। यहाँ पर आपको बता दूं, उच्च न्यायालय को ये अधिकार है कि वो मूल अधिकारों के उल्लंघन के लिए भी रिट जारी कर सकता है, जबकि अन्य मामलों के लिए भी रिट जारी कर सकता है। जबकि भारत का उच्चतम न्यायालय सिर्फ आप देखेंगे मूल अधिकारों के उल्लंघन के लिए ही रिट जारी करता है, बाकी अन्य मामलों के लिए रिट जारी नहीं करता है। तो दोस्तों, ये हमने क्लास आज की देखी और अंतिम क्लास में हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। एक बड़ा चैप्टर था, मुझे उम्मीद है आपको मूल अधिकारों की बेहतर समझ हुई होगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये क्लासेस बेहतर लग रही हैं तो प्लीज़ दोस्तों तक पहुंचाइए इन क्लासेस को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।